नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Utkarsh Nursing Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहां पे हम लेकर आए एक और धमाकेदार सेशन। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि senior nursing officer AIIMS Jodhpur यानी कि sno aiims jodhpur और यूपी यूएमएस का एग्जाम जो है वो 2 जुलाई को होना है। दोनों बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो भी हमारे नर्सिंग ऑफिसर्स है, जिनके पास में थ्री इयर्स का as a nursing officer 200 bedded hospital का एक्सपीरियंस है और जिन्होंने Senior Nursing Officer का सपना देख लिया है, तो उनके सपनों को साकार करने के लिए और जो भी हमारे रसगुल्ले अभी नर्सिंग ऑफिसर का सपना देख रहे हैं उनके लिए हम ये शानदार सेशन जो है इनको ऑर्गेनाइज कर, करने जा रहे हैं। सब्जेक्ट वाइज ये सेशन यहाँ पे चल रहे हैं Utkarsh Nursing Classes के प्लेटफॉर्म पे। आपने प्रीवियस वीडियोस में साइकेट्रिक सब्जेक्ट को पढ़ा और इससे पहले आपने जो है एमएसएन को, जिस रिसर्च एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन को, फंडामेंटल को एक एक करके आप सुबह से तमाम कक्षाएं जो है पढ़ते आ रहे हैं। और उसी कड़ी के अंदर अभी हमने जो है एक नया सेशन यहाँ पे हमने पढ़ना है और ये जो है वो आपका कौन सा रहेगा, paediatric nursing. इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, क्वेश्चंस आते हैं और बहुत अच्छे से इसको भी हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं, सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक शानदार सेशन की। और आज के सेशन का सबसे पहला क्वेश्चन दाग ही देते हैं। सभी लोग जोश, जुनून, उत्साह को बनाए रखें, अपने आप को पूरा कॉन्फिडेंट करें। जवाब खुद का लिखना है, चाहे जो भी हो जाए, जवाब खुद का लिखना है, है कि नहीं। और अपने जवाब में ताकत और हिमाकत दो चीजें चाहिए। एक तो जवाब देने की हिम्मत और एक ही हाँ भाई मेरा जवाब सबसे सही होगा ऐसा मान के चलते हैं, ठीक। चलिए, oxygenated blood to the foetus is carried by, fetal circulation की तरफ बढ़ते हैं। आज कंजेनिटल हार्ट डिजीज की बात करेंगे, रूमेटिक हार्ट डिजीज की बात करेंगे, ऐसे कुछ क्वेश्चंस को आगे लेते हुए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में कुछ खास बातें और बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सवाल ने बोला कि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है फीटस में वो कौन कैरी करता है। एडल्ट और फीटल सर्कुलेशन दो अलग अलग कंसेप्ट है। जब मैं फीटल सर्कुलेशन की बात करता हूं तो यहां से कुछ सवाल एग्जाम में बनते हैं, हम उनको एक एक करके पूरे फीटल सर्कुलेशन से समझने की कोशिश करते हैं। ये जब फीटस मदर के वूम में होता है प्यारे दोस्तों, तो इसके अंदर चार चैम्बर का हार्ट बन जाता है, जो कि थर्ड वीक ऑफ गेस्टेशन पे बन जाता है। और हार्ट की स्ट्रक्चर में सारी बातें वही रहेगी, राइट एट्रियम रहेगा, राइट वेंट्रिकल रहेगा, लेफ्ट एट्रियम रहेगा, लेफ्ट वेंट्रिकल रहेगा। तो एक राइट हार्ट हो गया, एक लेफ्ट हार्ट हो गया। और ऊपर से आने वाली जो वेसल्स है उनको हम सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा कहते हैं। यहाँ से निकलती है पल्मोनरी आर्टरी, यहाँ से निकलता है एओर्टा और यहाँ से आती है पल्मोनरी वेन। नाउ ये जो चार चैम्बर का हार्ट है, इस एओर्टा का जो यहाँ से निकलता है स्ट्रक्चर एओर्टा है, ये लोअर बॉडी में जाता है।
इस एओर्टा की ब्रांच सबसे पहले शुरुआत यहाँ से होती है। इस एओर्टा की जो ब्रांच होती है प्यारे दोस्तों, ये इस एओर्टा की जो ब्रांच होती है इंटरनल इलियक आर्टरी कहते हैं इसको। क्या बोलते हैं? Internal iliac artery. इस इंटरनल इलियक आर्टरी से एक एक ब्रांच निकलती है इस तरीके से। इंटरनल इलियक आर्टरी की ब्रांच होती है ये, और इनको हाइपोगैस्ट्रिक आर्टरी या अम्बिलिकल आर्टरीज कहते हैं। ये नंबर में दो होती है, याद रखना। सबसे पहले मैं अम्बिलिकल आर्टरी से स्टार्ट करता हूँ, वापस अम्बिलिकल आर्टरी तक हम आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इंटरनल इलियक आर्टरी जो है इससे दो ब्रांच निकलती है और ये दोनों ही अम्बिलिकल आर्टरी कहलाती है। और ये फीटल ब्लड को लेके जाती है, और कहाँ लेके जाती है? फीटस की बॉडी से बाहर। और ये आर्टरी किसके अंदर पाई जाती है? अम्बिलिकल कॉर्ड में। और ये ब्लड को लेके आई है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को प्लासेंटा तक। यह है प्लासेंटा। प्लासेंटा जिसकी दो सरफेस होती है, एक रफ सरफेस होती है जो मैटरनल साइड में होती है और एक स्मूथ सरफेस होती है जो फीटल साइड में होती है। अब एक कॉमन चीज है जो देखना है कि नहीं है कि अगर हम इंटरनल इलियक आर्टरी की बात करें और उसकी एक एक ब्रांच निकली जिनको हम अम्बिलिकल आर्टरीज कहते हैं। ये जो अम्बिलिकल आर्टरीज होती है, अम्बिलिकल आर्टरीज सबसे पहले तो ये नंबर में दो होती है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसमें सैचुरेशन जो है वो 55 टू 65% होता है। सैचुरेशन जो है अम्बिलिकल आर्टरीज का वो 55%, 60%, 65% होता है। तो 55 टू 65% सैचुरेशन वाली ये अम्बिलिकल आर्टरीज ये इम्प्योर ब्लड को लेके गई प्लासेंटा तक। प्लासेंटा यहाँ से गैसेज का एक्सचेंज करेगा और प्योर ब्लड लेके चलेगा और फीटस की बॉडी में एंटर करेगा। चलिए भाई, ये बॉडी में एंटर कर गया। तो जो ब्लड लेके गया, जो ब्लड लेके गया वो आपकी कौन सी थी? जो ब्लड लेके गई प्लासेंटा तक वो तो आपकी कौन सी थी? अम्बिलिकल आर्टरी थी। और जो वापस ब्लड लेके आई वो अम्बिलिकल वैन थी। वैन जो होती है वो हमेशा वन होती है। यह ये तो वैन है, इसको हमने बोला अम्बिलिकल वैन। और ये अम्बिलिकल वैन जो है वो तो हमेशा वन होती है। Vein is always one, vein is always one. Artery दो होती है, वैन वन होती है। ये जो अम्बिलिकल आर्टरीज है ये टोटल नंबर में कितनी थी? तो ये दो थी। और वैन जो थी वो कितनी थी? वन थी। तो vein is one and arteries is two. Artery क्या कैरी करती है? इम्प्योर ब्लड। और वैन क्या कैरी करती है? Pure blood. प्योर को हम बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड। क्या बोलते हैं? Oxygenated blood. और ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ से कैरी हो रहा है? अम्बिलिकस से, प्लासेंटा से, अम्बिलिकल कॉर्ड से। और ये कितना ऑक्सीजन है? तो 80% सैचुरेशन। अम्बिलिकल वैन में ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, 80% सैचुरेशन वाला ब्लड है। और ये किधर जा रहा है? ये प्लासेंटा से हो, ले, लेके ऑक्सीजन, माँ से लेके ऑक्सीजन, और ये फीटस की बॉडी में एंटर कर रही है। और वैन सबसे पहले किधर जाएगी? लीवर की तरफ।
लीवर इस ब्लड को लेने से मना कर देगा, ये लीवर की तरफ जा रही है और लीवर ने इस ब्लड को लेने से मना कर देना है। क्यों? क्योंकि लीवर इमेच्योर है भाई, क्या करूं मैं ब्लड का, मैं तो मैच्योर ही नहीं हूं, मैं तो छोटू सा हूं, मेरे को इतना ब्लड नहीं चाहिए। तो जब लीवर ब्लड लेने से मना कर देता है तो अम्बिलिकल वेन अपने सारे ब्लड को इंफीरियर वेना केवा में, जो लोअर बॉडी से आ रही थी इंफीरियर वेना केवा, उस इंफीरियर वेना केवा के अंदर अपने सारे ब्लड को अम्बिलिकल वेन डाल देती है। अपने सारे ब्लड को किस में डाल देगी? इंफीरियर वेना केवा में एक शंट बना के, और ये पहला शंट है जो दो वेन के बीच में बनता है। कौन कौन सी वेन में? अम्बिलिकल वेन और इंफीरियर वेना केवा के बीच में। इसको बोलते हैं डक्टस विनोसस। एक डक्ट है, एक शंट है, दो वेन के बीच में बनता है, इसको नाम देते हैं डक्टस विनोसस। तो ductus venosus is a shunt between umbilical vein and inferior vena cava and it bypass the liver. किसको बाईपास कर दिया इसने? इस स्ट्रक्चर को, इसको मैंने बोला लीवर। तो लीवर को बाईपास कर दिया और डक्टस विनोसस और umbilical vein, sorry umbilical vein और इंफीरियर वेना केवा के बीच में एक शंट बन गया, नाम दिया डक्टस विनोसस। जो 80% सेचुरेशन वाला ब्लड है अम्बिलिकल वेन का, वो किस में डाल दिया गया? इंफीरियर वेना केवा में। और इंफीरियर वेना केवा का 60% सेचुरेशन वाला ब्लड क्या हो गया? प्योर, और उसका सेचुरेशन हो गया 70%। कितना हो गया? तो अब इंफीरियर वेना केवा का सेचुरेशन यहाँ पे ऊपर की तरफ आया तो यहाँ सेचुरेशन कितना हो गया? 70%। किसका? इंफीरियर वेना केवा का। यहाँ कितना था? 60%, कितना डाला? 80, कितना हो गया? 70। तो inferior vena cava gets oxygenated, और अब इंफीरियर वेना केवा का सेचुरेशन कितना हो गया? 70%। और ये 70% सेचुरेटेड ब्लड कहाँ डाल दिया गया? राइट एट्रियम के अंदर डाल दिया गया इंफीरियर वेना केवा के द्वारा। और ऊपर से सुपीरियर वेना केवा लेके आई 60% सेचुरेशन ऑफ ब्लड, ये भी किसमें डाल दिया? राइट एट्रियम में। तो 60 और 70 जो राइट एट्रियम में ब्लड मिक्स हुआ, अब सेचुरेशन हो गया 65%। और एक तिहाई ब्लड सीधा राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम में चला जाता है। भाई साहब ये जबरदस्त है, राइट एट्रियम से सीधा लेफ्ट एट्रियम में बाईपास हो जाता है <coughs> फोरामेन ओवेल से। फोरामेन ओवेल एक और एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर फीटल सर्कुलेशन में याद रखना। अम्बिलिकल वेन सबसे ज्यादा सेचुरेटेड ब्लड लेके आई थी 80%, एंटर हुई तो इसको सीधा इंफीरियर वेना केवा में डाला एक शंट के थ्रू, जिसको नाम दिया डक्टस विनोसस, दूसरा एक्स्ट्रा प्रॉब्लम स्ट्रक्चर। और तीसरा फोरामेन ओवल जो राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के बीच में एक शंट है, और जो राइट एट्रियम के एक तिहाई ब्लड को सीधा लेफ्ट में डाल देता है, राइट एट्रियम के एक तिहाई ब्लड को, 1/3 ब्लड को सीधा किस में डाल देता है? लेफ्ट में। राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम के बीच के शंट को नाम देता है फोरामेन ओवल। और दो तिहाई ब्लड जो राइट एट्रियम का है वो किस में आता है? राइट वेंट्रिकल में, ट्राइकस्पिड वाल्व से। और राइट वेंट्रिकल से किस में जाता है? पल्मोनरी आर्टरी में। और एक तिहाई ब्लड जो उधर गया वो किस में आता है? एओर्टा में।
तो ये चला जाता है पल्मोनरी आर्टरी में, और वो लेफ्ट वाला जो है वो किस में आ गया, एओर्टा में। ये जो पल्मोनरी आर्टरी में आया, ये पल्मोनरी आर्टरी जाती किसमें, लंग्स में, ब्लड को प्योर करती है, लेकिन लंग्स उस ब्लड को नहीं लेता है। दो तिहाई ब्लड आया तो था पल्मोनरी आर्टरी में, एक तिहाई तो उधर चला गया, दो तिहाई आया, लेकिन लंग्स तो अभी बच्चे के एक्सपांड ही नहीं हुए, लंग्स तो अभी पूरे के पूरे कोलैप्स है, पल्मोनरी रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो वो उस ब्लड को लेने से मना कर देते हैं। वो कहते हैं हम क्या करें ब्लड का, हमें तो चाहिए ही नहीं भाई, ये फालतू में कहाँ से लेके आ गए तुम। अब हमारे लिए एक समस्या हो गई, क्या अब हम ब्लड का क्या करें, क्योंकि इन्होंने तो लेने से मना कर दिया। तो पल्मोनरी आर्टरी में प्रेशर बढ़ा, और पल्मोनरी आर्टरी का प्रेशर जो है प्यारे दोस्तों, ये बढ़ने की वजह से ये ब्लड किस में डालना पड़ेगा, एओर्टा में सीधा ही। अब एक और संट बनाना पड़ेगा, और ये संट हमने दो आर्टरी के बीच में बनाया। जैसे पहले यहाँ पे हमने संट बनाया था दो वैन के बीच में, तो ये संट हम दो आर्टरी के बीच में बना रहे हैं। ये आपका है पल्मोनरी आर्टरी और ये आपका एओर्टा, और पल्मोनरी आर्टरी से सीधा ब्लड एओर्टा में डाल दो। Ductus arteriosus is that shunt. ये जो संट है, इस संट को हम क्या नाम देते हैं, डक्टस आर्टीरियोसस, डक्टस आर्टीरियोसस। तो दो, एक संट हो गया डक्टस विनोसस, ये तो दो वैन के बीच में था। ये जो डक्टस विनोसस वाला संट था, ये संट तो दो वैन के बीच में था, और ये डक्टस आर्टेरियोसस वाला संट दो आर्टरी के बीच में, तो दो वैन के बीच में विनोसस, दो आर्टरी के बीच में आर्टेरियोसस, दो एट्रिया के बीच में ओवेल, फोरामेन ओवेल, तीन एक्स्ट्रा संट हो गए। और ये अम्बिलिकल वैन ब्लड लेके आई थी प्योर ब्लड, अल्टीमेटली सारा ब्लड किस में आ गया, एओर्टा में। एओर्टा तक पहुंचते पहुंचते ब्लड पूरी तरीके से वापस क्या हो जाता है, इम्प्योर। और ये जो इम्प्योर ब्लड है ये लोअर बॉडी की तरफ जाता है, तो यहाँ से इसको अम्बिलिकल आर्टरीज, जो कि आपका इंटरनल इलियक आर्टरी की ब्रांच है, ये ब्लड को उठा के वापस किस में ले जाती है, प्लासेंटा में। प्लासेंटा फिर उस ब्लड को क्या करता है, प्योर 80% सेचुरेटेड करता है, फिर यहाँ से वापस लेके जाता है। इस तरीके का एक सर्कुलेटरी सिस्टम जो फीटल लाइफ में चलता है, एक फनी सर्कुलेशन है। Fetal circulation is always a funny circulation. Fetal circulation में ये एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर्स होती है। फीटल सर्कुलेशन में ब्लड मिक्स टाइप का चलता है, कोई किधर का किधर ही जा रहा है, है ना। अम्बिलिकल वैन से इंफीरियर वेना केवा में जा रहा है, इधर का ब्लड राइट एट्रियम का लेफ्ट एट्रियम में जा रहा है, लेफ्ट एट्रियम का लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में जा रहा है, एओर्टा से आगे जा, इस तरीके से जो ब्लड है वो कहीं ना कहीं आपस में मिक्स हो रहा है, किधर का कुधर ही जा रहा है, कि कोई कैसे ही निकल, इस, इसको मिक्स सर्कुलेशन के नाम से जानते हैं, इसको फीटल सर्कुलेशन के नाम से जानते हैं, इसको फनी सर्कुलेशन के नाम से जानते हैं। और वेरी इंटरेस्टिंग है ना, बिल्कुल एकदम एडल्ट सर्कुलेशन से हटके बातें चलती है यहाँ पे फीटल सर्कुलेशन की। So this is all about the fetal circulation. And इस फीटल सर्कुलेशन की कहानी में हमें पूछा कि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है जो फीटस कैरी करता है वो किसके थ्रू होता है, अम्बिलिकल आर्टरी से, अम्बिलिकल वेन से, सुपीरियर वेना कावा या पल्मोनरी आर्टरी। तो याद रखना द आंसर इज कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन कैरी कर रहा था, 80% सेचुरेशन किसका था, 80% सेचुरेशन अम्बिलिकल वेन का था। और याद रखना ये भी इंपॉर्टेंट है कि वेन इज ऑलवेज वन, Vein is always one, artery दो होती है, one vein, vein one, one vein one vein, yes, तो वन होती है वेन। आर्टरी में ऐसा नहीं होता कि आर्टरी वन ऐसे तो बोले तो मजा ही नहीं आता, आर्टरी वन वन नहीं, आर्टरी हमेशा दो होती है, आर्टरीज कहते हैं उनको, और वेन हमेशा क्या होती है वन, तो वन वेन और वेन वन, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बी बनेगा, बाकी सभी बातें गलत है। अगला क्वेश्चन, तो ये फीटल सर्कुलेशन है। अगला क्वेश्चन है average central aortic pressure in full term neonate. Central aortic pressure क्या होता है फुल टर्म नियोनेट में? Average central aortic pressure in full term neonate is MM of Hg में बात करना है प्यारे दोस्तों। हमने बोला average central aortic pressure, average central aortic pressure, ये सवाल ने पूछा है। पहला लिखा हुआ है seventy five upon fifty, sixty upon forty, forty upon twenty और twenty upon ten. Very interesting. Central aortic pressure, central aortic pressure एक फुल टर्म नियोनेट में कितना होगा? देखो सेंट्रल एओर्टिक प्रेशर ही ब्लड प्रेशर है, इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना कि वो ये क्या पूछ लिया है। ये सवाल अल्टीमेटली क्या पूछ रहा है भाई, एओर्टा का प्रेशर ही ब्लड प्रेशर है आपका, इस बात का ध्यान रखना। ब्लड प्रेशर क्या है? ब्लड की वॉल के ऊपर डाला गया ब्लड के द्वारा प्रेशर, और ये छोटे बच्चे का प्रेशर एटी फिफ्टी होता है। भाई ब्लड प्रेशर कितना होता है रसगुल्ले का? एटी फिफ्टी। ये नॉर्मल ब्लड प्रेशर नहीं होता है न्यू बॉर्न बेबी का, तो इतना काहे को कंफ्यूज हो रहे हो बे? सेंट्रल एओर्टिक प्रेशर नाम बदला तो तुम बदल गए हैं, नाम बदला तो तुम पीछे पीछे बदल गए, तुम अपने कंसेप्ट पे रहो। ये सेंट्रल एओर्टिक प्रेशर और कुछ नहीं, ब्लड प्रेशर ही है, है कि नहीं है? हाँ, तो आपको क्या करना है, सेवेंटी फाइव फिफ्टी, ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ये बाकी तो कम है भाई। नॉर्मल ब्लड प्रेशर बच्चे का होता है न्यूबॉर्न बेबी का हम पढ़ते हैं एटी फिफ्टी, तो एटी फिफ्टी के हिसाब से क्या हो गया सेवेंटी फाइव फिफ्टी, ये मिलती जुलती रीडिंग है, है कि नहीं है? क्लियर है? हाँ, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो ए है, इट्स सेवेंटी फाइव अपॉन फिफ्टी, बाकी तीनों बातें गलत है। क्लियर है कि नहीं है प्यारे दोस्तों? कौन सा आंसर होना चाहिए? तो A is the correct one. देखो लाले, अगर तुम sno के लिए एलिजिबल हो तो तुम्हें Senior Nursing Officer बनना चाहिए, ये तो सबसे अच्छी बात है। और अगर आप उसके लिए एलिजिबल ही नहीं हो तो आप यूपीयूएमएस का एग्जाम दे दो, इसमें इतना कंफ्यूजन क्या है भाई, दोनों अलग अलग एग्जाम है। यूपीयूएमएस वो बच्चे दे रहे हैं जो sno के लिए एलिजिबल नहीं है, अगर आपके पास में sno का फॉर्म भरने से सिलेक्शन नहीं होता है, अगर आपके पास में sno का एग्जाम जो है उसकी एलिजिबिलिटी है तो sno का एग्जाम दीजिए, क्योंकि वो तो एक्सपीरियंस आदमी है, वो बहुत कम आदमी है, वो देना चाहिए आपको। और अगर वो नहीं है तो फिर आप यूपीयूएमएस का एग्जाम दो जो कि नर्सिंग ऑफिसर के लिए है। तो इसमें पूछने की क्या बात है कि आपको कहो कि सर मैं सांसद बनूं या मैं जो है पार्षद बनूं, तो अगर सांसद के लिए एलिजिबल हो तो आपको सांसद बनना चाहिए, पार्षद तो कभी भी बन सकते हैं। और अगर आप पार्षद के ही लिए एलिजिबल है तो आपको पहले पार्षद बनना चाहिए, फिर आप सांसद भी बनेंगे। तो सीनियरिटी है, पार्षद से सांसद ये यात्रा है। तो आपको, हाँ, ये तो एक कॉमन सेंस है, हर इंसान को जब आप कंपैरिजन का कहेंगे तो डेफिनेटली आराम से कंपैरिजन हो सकता है। तो हमारी राय यही रहेगी कि आपको sno का एग्जाम देना चाहिए। अगला सवाल, फोटो देखो पीछे और अपना जवाब लिखो, है कि नहीं है? Identify this skin lesion in a child with C. अरे तो sno कोई परमानेंट जॉब ही है, sno कोई टेम्परेरी थोड़ी है कि एलिजिबिलिटी तो है लेकिन परमानेंट जॉब लगनी है, तो sno भी परमानेंट ही है भाई, sno कोई कॉन्ट्रैक्ट में थोड़ी होता है, है? हाँ बताओ। Identify this skin lesion in a child with severe malnutrition. बड़ा मजेदार है मामला, बताओ। सीवियर माल न्यूट्रिशन, हाँ कुछ लोगों ने बी लिखा है, कुछ को अभी भी सी लग रहा है। बी क्यों लग रहा है भाई? पहला xeroderma, flaky paint dermatosis, ichthyosis, flag sign. Severe malnutrition की दो कंडीशन होती है जिनको हम प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन कहते हैं। एक होता है आपका क्वाशियोरकोर और एक होता है आपका marasmus. Severe acute malnutrition या सैम का बच्चा जो होता है, इसकी दो कैटेगरी होती है। एक होता है आपका क्वाशियोरकोर, क्वासी और कोर, और एक होता है आपका मेरास्मस। क्या होता है? मेरास्मस। एक तो होता है आपका क्वाशियोरकोर और एक होता है आपका मेरास्मस। सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन की दो कंडीशन है। जब हम इन दोनों कंडीशन की बात करते हैं, क्वाशियोरकोर और मेरास्मस की, तो क्वाशियोरकोर जो है वो प्रोटीन माल न्यूट्रिशन है स्पेशली, और marasmus protein and energy malnutrition है, प्रोटीन एंड कैलोरी माल न्यूट्रिशन है। ये आपको ध्यान रखना है। जब मैं यहाँ पे माल न्यूट्रिशन की बात करूं, क्वाशियोरकोर की बात करता हूं, मेरास्मस की बात करता हूं, ये सैम का बच्चा, इसकी हम बात करें तो आप देखेंगे कि इसकी स्किन पे पाए जाने वाले जो लीजन है, सैम के बच्चे में स्किन के ऊपर पाए जाने वाले जो लीजन है, वो लीजन, ये लीजन डर्मेटोसिस कहलाते हैं। और दोनों में जब कंपैरिजन करते हैं, जैसे मैंने क्वाशियोरकोर और मेरास्मस में कंपैरिजन करना है, क्वाशियोरकोर और मेरास्मस में, तो इन दोनों में एक जो बड़ा डिफरेंस एग्जाम में पूछा जाता है वो यही है कि इसमें तो होता है एडिमा, क्वाशियोरकोर में। जबकि मेरास्मस के बच्चे में एडिमा नहीं होता है, एब्सेंट होता है एडिमा। ये एक बड़ा डिफरेंस है दोनों में। दूसरा, क्वाशियोरकोर के बच्चे का हेयर कलर, हेयर कलर जो है वो ट्रिपल कलर के हेयर होते हैं, triple colour hair, triple colour के हेयर होते हैं। बालों का कलर जो है वो तीन कलर के बाल होते हैं, इसलिए इसको फ्लैग साइन के नाम से जानते हैं। जबकि मेरास्मस में हेयर के कलर ही नहीं होते हैं, क्योंकि हेयर ही नहीं होते हैं। ये बच्चा जो है हेयरलेस होता है, वहां पे ट्रिपल कलर हेयर होते हैं क्वाशियोरकोर में। मेरास्मस वाला बच्चा हेयरलेस होता है। क्वाशियोरकोर का जो बच्चा होता है, क्वाशियोरकोर का बच्चा, इसके अंदर याद रखना क्वाशियोरकोर में हिपेटोमेगली होती है, हिपेटोमेगली, हिपेटोमेगली, लीवर जो है साइज में एनलार्ज रहता है, इसको हिपेटोमेगली कहते हैं। मेरास्मस का जो बच्चा होता है, मेरास्मस का बच्चा, इसके अंदर मतलब लीवर का साइज बड़ा नहीं होता, मतलब हिपेटोमेगली नहीं होता बेसिकली, है कि नहीं। एक और इंपॉर्टेंट, ये जो बच्चा होता है इसमें एनोरेक्सिया होता है, लॉस ऑफ एपेटाइट, ये खाता पीता कुछ भी नहीं है। इसमें वोरासियस एपेटाइट होती है, वोरासियस एपेटाइट, वॉल्फ लाइक एपेटाइट, बहुत ज्यादा खाता है ये, इल्ली की तरह होता है, ऐसा हम कहते हैं। यहाँ पे इस बच्चे के अंदर स्किन के साइड में फ्लैकी डर्मेटोसिस होता है, फ्लैकी डर्मेटोसिस होता है, स्किन के ऊपर लीजन पाए जाते हैं। यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होता है। यहाँ पे मसल वास्टिंग होती है, जिसको हम बैगी पांट कहते हैं, बैगी पांट, जो बटक्स की फैट का लॉस होता है। और मोंकी फेस, मोंकी फेस होता है, बक्कल म्यूकोसा की फैट का लॉस होना। तो अगर आपके जो बटक्स है उनकी फैट लॉस हो जाती है तो उसको बागी पांट कहते हैं, और चेहरे की फैट की लॉस होता है तो उसको मोंकी फेस के नाम से जानते हैं। ये कौन से बच्चे होते हैं? बाइल्ड बेबी, ये बूढ़ा बूढ़ा दिखने वाला बच्चा, मरा मरा सा बच्चा मेरास्मस है। एडिमेटस बच्चा, flag sign, triple colour sign, hepatomegaly, भूख बहुत ज्यादा नहीं लगना, मतलब भूख का लॉस हो जाना, और स्किन के ऊपर फ्लैकी डर्मेटोसिस होना, ये सभी के सभी साइन किसके है? क्वाशियोरकोर के। ये दोनों में मेजर डिफरेंस है, और एक डिफरेंस एग्जाम में पूछा जाता है। मुझे यहाँ पे इस क्वेश्चन में बोला कि ये जो आप शकल देख रहे हो और ये जो आपके लीजन स्किन पे लग रहे हैं, ये क्या है? तो ये फ्लैकी पेन डर्मेटोसिस है। इसको हम क्या बोलते हैं? फ्लैकी पेन डर्मेटोसिस। ये क्वाशियोरकोर के अंदर देखने वाला साइन है, इसको जीरो डर्मा नहीं कहते हैं, ये इकाइंथोसिस या फ्लैग साइन नहीं है, क्वाशियोरकोर का साइन है, और साइन का नाम है फ्लैकी पेंट डर्मेटोसिस। स्किन के ऊपर पाए जाने वाले लीजन इंडिके पपड़ी की तरह हट जाते हैं ऐसे स्किन के ऊपर, ऊपर से स्किन जो है, जैसे बारिश होती है कीचड़ होता ना, तो कैसे जहाँ कीचड़ सूख जाता है वहाँ पपड़ी बनती है, that is something like that, वो उस तरीके का साइन है ये, और इसको फ्लैकी डर्मेटोसिस के नाम से जानते हैं। और ये किस में देखने को मिलता है? क्वाशियोरकोर में। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, एक और महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, चंदन शुक्ला, थैंक यू। अच्छे से पढ़े, बढ़िया से पढ़े और चीजों को क्लैरिफाई करते रहे। जिंदगी में यही सबसे अच्छा अचीवमेंट होगा और लर्निंग आपकी लाइफ में सबसे महत्वपूर्ण रहती है। सवाल कह रहा है which of the following does not produce cyanosis in the first year of life. Life के पहले साल में, लाइफ के पहले साल में साइनोसिस कौन सी कंडीशन में नहीं होगा? साइनोसिस किस में नहीं होता है? पहला यहां पे लिखा है atrial septal defect, hepatoplastic left heart syndrome, truncus arteriosus और डबल आउटलेट राइट वेंट्रिकल। जब हम कंजेनिटल हार्ट डिजीज की बात करते हैं तो ये तीन तरह की होती है, साइनोटिक, एसाइनोटिक और ऑब्स्ट्रक्टेड। इस क्वेश्चन में आपको लिखा कि फर्स्ट ईयर ऑफ लाइफ में नॉट प्रोड्यूस साइनोसिस। तो कंजेनिटल हार्ट डिजीज तीन तरह की होती है। हम बोलते हैं कंजेनिटल हार्ट डिजीज को कि भाई एक तो होगी आपकी साइनोटिक और एक होगी एसाइनोटिक और एक होगी ऑब्स्ट्रक्टेड, है कि नहीं है? एक तो होगी एसाइनोटिक, एक होगी साइनोटिक, कौन सी होगी? साइनोटिक, और तीसरी होती है ऑब्स्ट्रक्टेड। कौन सी होती है? ऑब्स्ट्रक्टेड। जब मैं एसाइनोटिक कंजेनिटल हार्ट डिजीज की बात करता हूँ, एसाइनोटिक की, किसकी? एसाइनोटिक की अगर मैं बात करता हूँ तो एसाइनोटिक के अंदर तीन आती है, एएसडी, वीएसडी, पीडीए। एसाइनोटिक में तीन आती है, atrial septal defect, ventricular septal defect और पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस। एक को मैं बोलता हूँ एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, एक है वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट और एक होता है पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस। दो एट्रिया, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के बीच में सेप्टम, पार्टीशन में छेद, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट होता है। दो वेंट्रिकल, राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल, उनके बीच में पार्टीशन, उसमें छेद, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। और patent ductus arteriosus, patent ductus arteriosus, ductus arteriosus is a connection between pulmonary artery and aorta, और उनके बीच में जो कनेक्शन है डक्टस आर्टेरियोसस, उसका ओपन रह जाना, खुला रह जाना, पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस कहलाता है। याद रखना, दो एट्रिया के सेप्टम में defect, atrial septal defect, ventricle के सेप्टम में वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, और डक्टस आर्टेरियोसस जो स्ट्रक्चर है उसका खुला रह जाना है, डक्टस आर्टेरियोसस जो स्ट्रक्चर है उसका ओपन रह जाना, पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस कहलाता है। ये जो कहानी रहती है एएसडी, वीएसडी और पीडीए, ये एसाइनोटिक कंजेनिटल हार्ट डिजीज की है। दूसरी जो कंजेनिटल हार्ट डिजीज है उसको मैं नाम देता हूं साइनोटिक कंजेनिटल हार्ट डिजीज, यह है साइनोटिक। अब साइनोटिक के अंदर सुनिएगा, साइनोटिक की जब मैं बात करता हूं तो साइनोटिक में चार चीजें होती है। एक होता है टेट्रालॉजी ऑफ फैलट, एक होता है ट्राइकस्पिड एट्रेसिया, ट्रंकस आर्टेरियोसस और ट्रांसपोजिशन ऑफ ग्रेट आर्टरीज।
इसमें तो साइनोसिस नहीं होगा क्योंकि जो लेफ्ट का ब्लड है वो राइट में मिक्स होता है, प्योर इम्प्योर में मिक्स होता है, बॉडी को प्योर सप्लाई होता है, तो बॉडी में साइनोसिस नहीं होता है। इसमें साइनोसिस होगा साइनोटिक में, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे टॉप टी ए टी ए और टी जी ए में जो इम्प्योर ब्लड है वो प्योर में मिक्स होता है और प्योर को इम्प्योर कर देता है और बॉडी में इम्प्योर सप्लाई होता है, बॉडी में साइनोसिस होती है। तो आपका जो टॉप है टेट्रालॉजी ऑफ फैलट है, आपका जो ट्राइकस्पिड एट्रेशिया है, आपका जो ट्रंकस आर्टीरियोसस है, या आपका जो ट्रांसपोजिशन ऑफ ग्रेट आर्टरीज है, ये चारों ही बीमारी जो है इनके अंदर ब्लड इम्प्योर प्योर में मिक्स होता है और प्योर को इम्प्योर कर देता है, बॉडी में इम्प्योर सप्लाई होती है, बॉडी में साइनोसिस होता है। लास्ट जो है ऑब्स्ट्रक्टेड, इसके अंदर तीन कंडीशन होती है, कोएरेक्टस ऑफ एओर्टा, मिट्रल स्टेनोसिस और एओर्टिक स्टेनोसिस, इनको हम ऑब्स्ट्रक्टेड में काउंट करते हैं। आपको इस सवाल ने पूछा कि ऐसा कौन सा हार्ट डिजीज है जिसमें साइनोसिस नहीं होगा, फर्स्ट ईयर ऑफ लाइफ में साइनोसिस नहीं होगा, जिसमें साइनोसिस नहीं होता है उसको एसाइनोटिक कहते हैं, और आपको इसमें से एसाइनोटिक निकालनी है, है कि नहीं है? एसाइनोटिक। तो एसाइनोटिक कौन सी है? सिंपल सा सीधा सा जवाब लिख लो, atrial septal defect, ASD is a acyanotic CHD. भाई जो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है वो एसाइनोटिक तो है, साइनोटिक थोड़ी है। एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट कैसा हार्ट डिजीज है? एसाइनोटिक है, है ना, एट्रिया के सेप्टम में डिफेक्ट है, हाइपोप्लास्टिक नहीं है, ट्रंकस आर्टेरियोसस तो साइनो, ये सभी साइनोटिक है, ये सभी साइनोटिक है या ऑब्स्ट्रक्टेड है। तो यहाँ पे एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट जो है एसाइनोटिक कंजेनिटल हार्ट डिजीज है। एक और सवाल है, identify eye abnormality shown in the given picture, कौन सी आंख की अबनॉर्मलिटी है इस पिक्चर में?
तो identify the eye abnormality shown in the given picture, corneal xerosis, Bitot spots, night blindness और कीरेटोमलेशिया। चार ऑप्शन हमने यहाँ पे लिखे, लगभग सभी रसगुल्लों ने सही जवाब लिखा है। ये जो व्हाइट व्हाइट डॉट है आई के अंदर, ये जो डॉट है इसको हम बोलते हैं बाइटोट स्पॉट्स, तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। कॉर्नियल जीरोसिस, नाइट ब्लाइंडनेस या कीरेटोमलेशिया ये नहीं है। ये जो व्हाइट डॉट है इसको बोलते हैं बाइटोट स्पॉट्स। क्या बोलते हैं? Bitot spots. Not a feature of Fallot's tetralogy. इस सवाल ने पूछा है कि कौन सा फीचर नहीं है फैलट टेट्रोलॉजी का। चार फीचर दिए हुए हैं, टेट्रोलॉजी ऑफ फैलट का कौन सा फीचर नहीं। याद रखना, जब मैं साइनोटिक हार्ट डिजीज की बात करता हूं तो सबसे बड़ा जो साइनोटिक हार्ट डिजीज है वह है tetralogy of Fallot. Most common cyanotic CHD is tetralogy of Fallot, है कि नहीं है? और यहाँ पे सवाल ने बोला है कि पहला है left ventricular hypertrophy, boot shape heart, ventricular septal defect और overriding of arch of aorta. ऐसा चार बातें यहाँ पे लिखी है। और सवाल ने बोला है कि कौन सा फीचर है फैलट ऑफ टेट्रोलॉजी का। अच्छा सवाल है, बढ़िया सवाल है। फैलट ऑफ टेट्रोलॉजी का कौन सा फीचर है? याद रखना टेट्रोलॉजी ऑफ फैलट के चार फीचर होते हैं। टेट्रोलॉजी ऑफ फैलट में चार फीचर होते हैं। पहला देखो, टॉफ जो बीमारी है, टॉप बीमारी, इस बीमारी का सबसे पहला फीचर है वो है कि पल्मोनरी स्टेनोसिस होता है। पल्मोनरी वाल्व जो है वो नैरो हो जाता है, इसको बोलते हैं पल्मोनरी स्टेनोसिस। दूसरा होता है right ventricular hypertrophy, right ventricle जो है उसकी हाइपरट्रोफी हो जाती है। तीसरा होता है वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, वेंट्रिकल के सेप्टम में छेद हो जाता है और वहीं से एओर्टा निकलता है, इसको बोलते हैं ओवरराइडिंग ऑफ एओर्टा। ये चार चीजें होती है टॉप के अंदर, हमने इसको पढ़ा है। एक, एक तो होता है, देखो ये चार चैम्बर का हार्ट है, तो एक तो होता है पल्मोनरी वाल्व जो है, यहाँ जो पल्मोनरी वाल्व है, पल्मोनरी आर्टरी यहाँ से निकलती है, तो जो पल्मोनरी वाल्व है वो नैरो हो जाता है, इसको बोलते हैं पल्मोनरी स्टेनोसिस। यहाँ पे जो होता है पल्मोनरी वाल्व नैरो हो जाता है, इसको हम क्या नाम देते हैं? पल्मोनरी स्टेनोसिस। ये हो गई पल्मोनरी स्टेनोसिस। ये जो राइट वेंट्रिकल है, इस राइट वेंट्रिकल की हमने बोला क्या हो जाती है? हाइपरट्रोफी। तो ये हो गई राइट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी। चलिए ये हो गई hypertrophy, right ventricular hypertrophy. Ventricle के सेप्टम में छेद हो जाता है, ये यहाँ पे छेद हो गया, ये छेद हो गया, और एओर्टा यहीं से अराइज हो जाता है। तो इससे क्या प्रॉब्लम होती है कि जितना भी इम्प्योर ब्लड है उसको खाली तो उधर होना चाहिए था, लेकिन ये किधर खाली हो रहा है? एओर्टा में। और एओर्टा बॉडी में जा रहा है तो बॉडी में क्या हो रही है? साइनोसिस। इम्प्योर ब्लड जो जितना भी राइट एट्रियम में था, राइट वेंट्रिकल में आया, उधर तो जा रहा है कम, और ये सारा का सारा ब्लड किस में जा रहा है? एओर्टा में ज्यादा जा रहा है। जब ये एओर्टा में ज्यादा जा रहा है तो बॉडी में सप्लाई होता है, तो इम्प्योरिटी बॉडी में जाती है तो बॉडी में साइनोसिस होती है। तो ये राइट एट्रियम है, ये राइट वेंट्रिकल है, ये लेफ्ट एट्रियम है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, और ये एओर्टा में जाता है, और एओर्टा में क्या हो जाता है? इम्प्योर ब्लड ज्यादा जाता है तो उसमें साइनोसिस होती है बॉडी में। तो लेफ्ट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी नहीं हो सकती क्योंकि वेंट्रिकल तो राइट है, हार्ट का शेप बूट शेप हो जाता है, जिसका कारण है राइट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी। भाई हाइपरट्रोफी भी राइट वेंट्रिकल की होती है और राइट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी से जो हार्ट का शेप है वो भी शू शेप या बूट शेप का हार्ट हो जाता है, ये इसमें देखने को मिलता है। और एक कहानी जो है यहाँ पे वेंट्रिकल के सेप्टम में छेद होता है, तो ये वेंट्रिकल के सेप्टम में छेद है, डिफेक्ट है, और यहीं से ओवरराइड करता है एओर्टा। ओवरराइडिंग ऑफ एओर्टा यहाँ पे होती है, तो बिल्कुल ओवरराइडिंग ऑफ एओर्टा होता है। तो प्यारे दोस्तों, एक तो हो गया कि शू शेप या बूट शेप हार्ट होगा, एक वेंट्रिकल के सेप्टम में छेद होगा, एओर्टा ओवरराइड करेगा, राइट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी होगी। ये सभी बातें जिस बीमारी में देखने को मिलती है उस बीमारी को हम क्या नाम देते हैं? साइनोटिक कंजेनिटल हार्ट डिजीज, या उसी को टॉप कहते हैं। लेफ्ट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी नहीं होती है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल है इसकी हाइपरट्रोफी इसके अंदर नहीं होती है, बाकी तो सब होता है पर लेफ्ट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी यहाँ पे नहीं होती है। ए करेक्ट आंसर है, रेस्ट थ्री आर। समझ में आया लालो कि भाई टॉप में कौन नहीं है, तो टॉप में लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी नहीं होती है, राइट वाले की होती है। समझ में आ गया। शंटिंग किधर से किधर होगा? लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट में। इम्प्योर किस में जाएगा? प्योर में। प्योर को क्या कर देगा? इंप्योर। इंप्योर किसको सप्लाई होगा? बॉडी को। बॉडी में क्या होगा? साइनोसिस। और आप क्या करोगे? अगरबत्ती लगाओगे। क्या लगाओगे? तो पूरे उत्साह के साथ में जिन्होंने अभी तक लाइक बटन को प्रेस नहीं किया है अगरबत्ती लगाए, क्योंकि ये आपको एग्जाम में देगा कॉन्फिडेंस। टॉप के मरीज में इलाज के लिए आपको सबसे बेस्ट पूछा जाता है इलाज के लिए position of choice, squatting position. Position पूछे तो क्या दोगे? स्क्वाटिंग पोजीशन दोगे, squatting. Shunt of choice, palliative surgery करता है तो कुछ संट बनाते हैं। संट ऑफ चॉइस पूछे तो याद रखना पोर्ट्स ऑपरेशन। कौन सा संट लगाते हैं? Potts operation. हालांकि यहाँ पे वाटरटन ऑपरेशन भी करते हैं, यहाँ पे बीटी संट भी लगाते हैं, यहाँ पे फॉन्टेन प्रोसीजर भी करते हैं, यहाँ पे गैलन संट भी लगाते हैं। लेकिन जो संट ऑफ चॉइस आपको पूछा जाएगा पोर्ट्स ऑपरेशन, जिसमें हम पल्मोनरी आर्टरी और डिसेंडिंग एओर्टा के बीच में संट स्टेबल करते हैं, पल्मोनरी आर्टरी और डिसेंडिंग एओर्टा के बीच में। और स्क्वाटिंग पोजीशन को हम उकड़ू पोजीशन कहते हैं, इससे संट रिवर्ट होता है तो साइनोसिस कम होती है। ऑक्सीजन लगा सकते हो। ड्रग ऑफ चॉइस पूछे तो डिजॉक्सिन, ड्रग ऑफ चॉइस पूछे तो जवाब होना चाहिए डिजॉक्सिन। इसके अलावा यहाँ पे मरीज में ऑक्सीजन लगा सकते हो, मरीज को मॉर्फिन दे सकते हो जो ऑक्सीजन की डिमांड को कम करती है, मरीज को बीटा ब्लॉकर दे सकते हो। क्या दे सकते हो? बीटा ब्लॉकर दे सकते हो, सेडेटिव एजेंट दे सकते हो, सेडेटिव्स ये दे सकते हैं बच्चे को, कोई समस्या नहीं है, है ना। लेकिन मरीज की ड्रग ऑफ चॉइस डिजॉक्सिन होगी, पैलेटिव सर्जरी ये होगा, संट ये होगा, स्क्वाटिंग पोजीशन होगी। अल्टीमेटली तो करेक्टिव सर्जरी ही करनी पड़ेगी। जब आप करेक्टिव सर्जरी कर देते हो तो उसके बाद में बच्चे को लैक्सेटिव जरूर देते हैं। क्यों? क्योंकि मरीज जो है उसको लैक्सेटिव देंगे तो उसमें कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, तो स्ट्रेनिंग नहीं करेगा, तो ब्रेडिकार्डिया नहीं होगा, तो कार्डियक अरेस्ट नहीं होगा।
ऑपरेशन के बाद में मरीज में स्ट्रेनिंग अवॉइड करनी है, प्रेशर वाला काम नहीं करना है, ऐसा वहां पे पेरेंट्स को समझाना है। और इसके लिए लैक्टुलोज जरूर देना होता है, इस बात का आपको ध्यान रखना होता है। इस बच्चे में जो टॉप का बच्चा होता है टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट का, इस बच्चे में blue tat spell, cyanotic spell आते हैं, उसका भी खास ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो बच्चा जो है वो हाइपोक्सिया का शिकार होगा, साइनोसिस उसके लिए जानलेवा हो सकती है। अगला question, the following rashes seen in a previously well 5 month old child can be treated by administration of. अच्छा सवाल है, बढ़िया सवाल है, हाँ सभी लोगों को जवाब लिखना है। हमने बोला following rashes seen in a previously well 5 month old child, 5 महीने का रसगुल्ला है कि नहीं है, can be treated by administration of calcium, pyridoxine, niacin और जिंक। कैल्शियम, पायरिडॉक्सिन, नियासिन और जिंक। यहां पे हमने बोला कि कौन सा following rash seen in previously well 5 month old child can be treated by administration of calcium, pyridoxine, niacin और जिंक। याद रखना यहाँ पे 5 महीने के बच्चे में ये जो एरिया है, डायरिया की वजह से ये जो एरिया है, इस एरिया में बन जाते हैं रैश, और इस रैश के ट्रीटमेंट के लिए काम में लेते हैं जिंक। कैल्शियम से ट्रीट नहीं होंगे, पायरिडॉक्सिन विटामिन बी सिक्स को कहते हैं और नियासिन विटामिन बी थ्री होती है। नियासिन जो बीमार, नियासिन जो होती है उस नियासिन की डेफिशिएंसी से, देखो पायरिडॉक्सिन से तो बच्चे को सीजर आते हैं, सीजर, ये ध्यान रखना सीजर। कैल्शियम की कमी से टीटनी होती है, टीटनी, कैल्शियम की कमी से टीटनी होती है, पायरिडॉक्सिन की कमी से सीजर्स आते हैं। नियासिन जो है इससे होता है पेलेग्रा, इसकी डेफिशिएंसी से होता है पेलेग्रा, जिसमें फोर डी साइन होते हैं, जिसमें एक डी होता है डायरिया, एक डी होता है डिमेंशिया, डिमेंशिया, एक डी आता है डर्मेटाइटिस। पर ये जो डर्मेटाइटिस होती है वो ये वाली नहीं होती है, ये डर्मेटाइटिस होती है आपकी जो है आ, आ, आपका जो है केगल नेकलेस। और चौथा डी है डेथ। तो ये जो डी होता है ये डर्मेटाइटिस होती है, इस डर्मेटाइटिस में बनती है केगल नेकलेस। केगल नेकलेस मतलब गले के इर्द गिर्द हार, ना मोतियों का हार, ना किया कोई सिंगार, फिर भी तुम कितनी सुंदर लगती हो, लगता तुम्हें नियासिन की कमी हो गई है। और ये तुम्हारे गले का जो हार है वो पेलेग्रा का साइन है, और पेलेग्रा का मतलब है तुमने भुट्टा बहुत खाया है भाई, मेज है ना, लगता है तुमने मेज खाया है। मेज जो इंटेक करते हैं उनमें डेफिशिएंसी होती है नियासिन की, और तब ये मोतियों का हार जो है बिना श्रृंगार का बन जाता है पेलेग्रा बीमारी में। तो यहाँ पे ये करेक्ट आंसर है जिंक डी। इसकी डेफिशिएंसी से ये जो है आ, आपका रैसेज बनते हैं, इसका आपको ध्यान रखना है। नियासिन की कमी वाली बीमारी pellagra. The neonatal kidney achieves concentrating ability equivalent to adult kidney by.
अच्छा सवाल है, मजेदार सवाल है, सभी को जवाब लिखना है। हाँ बहुत बढ़िया। जो नियोनेट की किडनी है वो एडल्ट के इक्विवेलेंट मामला जो है वो हो जाता है, मतलब एडल्ट के इक्विवेलेंट काम करने लग जाती है। तो कब करने लग जाती है ऐसा? One year of age, eighteen month of age, three to six month of age, just before puberty. छोटा रसगुल्ला पैदा हुआ, उसकी किडनी मैच्योर होती है और इसकी वजह से हमने देखा कि उसमें पॉलीयूरिया होता है, और वो जो बच्चा है पॉलीयूरिया होता है तो यूरिन का लॉस करता है, तो वाटर का लॉस करता है, तो वेट का लॉस करता है, तो काफी मामला गंभीर हो जाता है उसका। अब आप चाहते हो कि उसकी किडनी यूरिन को कंसंट्रेट करना शुरू कर दे, आप चाहते हो कि उसकी किडनी का जो यूरिन का कंसंट्रेशन है वो कैपेबिलिटी एडल्ट के इक्वल हो जाए, तो इक्वल होने में कितना वक्त लेगी? तो इक्वल होने में ये वक्त कितना लेगी? ये वक्त लेगी प्यारे दोस्तों एक साल का। कितना वक्त लेगी? वन ईयर का वक्त लेगी। एक साल की उम्र जो है, वन ईयर ऑफ एज, यहाँ पे करेक्ट आंसर है। एटीन मंथ ऑफ एज सही नहीं है, three to six month of age नहीं है, और जस्ट बिफोर प्यूबर्टी तो बिल्कुल नहीं है। तो कितना वक्त लेगी? ये एक साल का वक्त लेगी, वन ईयर ऑफ एज। एक साल की उम्र में ये कंसंट्रेशन कैपेबिलिटी आ जाती है, बाकी ज्यादा वक्त है। और ये एडल्ट के इक्वल हो जाता है कि एडल्ट जैसे यूरिन को कंसंट्रेट करता है वैसे बच्चा भी यूरिन को कंसंट्रेट करने लग जाएगा। What is the disease which is seen in these hand abnormalities are seen. देखो पहले मैं हाथ की एबनॉर्मलिटी दिखाता हूं, इन एबनॉर्मलिटी को देख के आपको इन बीमारियों में से बीमारी पहचाननी है। हाथ की एबनॉर्मलिटी देख लो पहले, इस पिक्चर को मैं बड़ा कर देता हूं, आप आराम से सभी हाथों, मुट्ठियों को, हाथों को, सबको देख लो, अच्छे से देख लो। फिर मैं बीमारियों के नाम से आपको वाकिफ कराऊंगा कि ये डाउन सिंड्रोम है, ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा है, ये टर्नर सिंड्रोम है, या ये मार्फन सिंड्रोम है। चार ऑप्शन में से फिर आपको चूज करना है कि ये डाउन सिंड्रोम है या ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा है या ये टर्नर सिंड्रोम है या ये मार्फन सिंड्रोम है। चार ऑप्शन है। पिक्चर को I hope आपने अच्छे से देख लिया है। अब हम ऑप्शन की तरफ चलते हैं, है कि नहीं है? और ये जो हैंड की अबनॉर्मलिटीज आपने देखी अभी, इन अबनॉर्मलिटीज के आधार पे आप ये बताइए कि कौन सी बीमारी का साइन है, ये डाउन सिंड्रोम है या ये ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा है या टर्नर सिंड्रोम है या मार्फन सिंड्रोम है। बताओ रे लालो, क्या समझे? अरे इसमें पॉलीडेक्टिली कहाँ है भाई? इसमें तो आपने देखा होगा अंगुलियां जो है ना, अंगुलियां, ये अंगुलियां बहुत लंबी लंबी है। देखो इतनी लंबी अंगुली, इतने लंबे हाथ तो कानून के भी नहीं होते हैं, है ना। जिन बच्चों के लॉन्ग लॉन्ग ये पतले पतले और लॉन्ग लॉन्ग अंगुलियां होती है, ये मार्फन सिंड्रोम की कहानी होती है, ध्यान रखना। ये डाउन सिंड्रोम में नहीं होता। डाउन सिंड्रोम में तो छोटू छोटू अंगुलियां होती है।
ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा में सही से फॉर्मेशन ही नहीं होता है। और टर्नर सिंड्रोम के अंदर जो आपका आ, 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 जो अंगुली है वो चिपकी हुई होती है, हाँ चिपकी हुई होती है। तो ये जो कहानी है ये किसकी है? ये मार्फन सिंड्रोम की है। डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। मार्फन सिंड्रोम में क्या होता है, अंगुलियां बहुत पतली और लॉन्ग लॉन्ग अंगुलियां होती है, इनको मार्फन सिंड्रोम कहते हैं। समझ लो बात को। तो ये ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा नहीं है, ये मार्फन सिंड्रोम की कहानी है जिसमें अंगुलियां लॉन्ग होती है और चिपकी हुई अंगुलियां रहती है। Fanconi anaemia, Fanconi anaemia is a, बताइए सभी लोगों को जवाब लिखना है। हम्म, Marfan syndrome is closely associated with aortic aneurysm, बहुत अच्छे, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है फानकोनी सिंड्रोम जो है प्यारे दोस्तों, फानकोनी सिंड्रोम, ये जो फानकोनी सिंड्रोम है ये कौन से एनीमिया के साथ में एसोसिएटेड है? Constitutional anaemia, haemolytic anaemia, iron deficiency anaemia और ऑटो इम्यून एनीमिया। और मजेदार सवाल जो आपको दिमाग में खिचड़ी जो है वो पैदा करेगा, आपके दिमाग में कसमकस। देखो सवाल आएंगे और ट्रिकी आएंगे, बहुत लंबे। आप क्या सोच रहे हो कि आप sno का पेपर दे रहे हो और आपको लंबे लंबे सवाल मिलेंगे दस दस लाइन के, भूल जाओ। ऐसे सवाल आएंगे जो आपके दिमाग को हिला के रख देंगे, ओ my God what is this, ये फानकोनी एनीमिया क्या है, इस तरीके के सवाल आपको वहां पे पूछे जाएंगे। तो आपको क्या करना है, सोच के जवाब लिखना है। अब आप इसमें क्या ढूंढ रहे हो, आपको पता है क्योंकि हमने पढ़ा रखा है, इसलिए आप ढूंढ रहे हो इसमें कि ससुरा ये ए प्लास्टिक एनीमिया कहाँ है ऑप्शन में, मिल ही नहीं रहा है। अब मिल ही नहीं रहा है तो तुक्के लगा रहे हैं, क्योंकि हमने फानकोनी सिंड्रोम जब आपको बताया तो हमने इसको ए प्लास्टिक एनीमिया में बताया, पर प्रॉब्लम क्या है, आप थोड़ा सा दिमाग नहीं लगा रहे हो। जब हमने ए प्लास्टिक एनीमिया आपको बताया तो हमने आपको यह भी बताया कि वो एनीमिया है जिसमें बोन मैरो का हाइपोप्रोलिफरेशन होता है या आरबीसी का सिंपली डिस्ट्रक्शन होता है, है कि नहीं। बोन मैरो जो है, बोन मैरो, उस बोन मैरो में हमने बोला बोन मैरो में जो स्टेम सेल होती है, प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल, उससे बनने वाली जो फर्स्ट मल्टीपोटेंट स्टेम सेल है जिसको माइलोइड सेल कहते हैं, ये जो माइलोइड सेल है, इस माइलोइड सेल का या तो हाइपोप्रोलिफरेशन हो जाए, क्या हो जाए, हाइपोप्रोलिफरेशन हो जाए, या इस माइलोइड सेल का सिंपली डिस्ट्रक्शन हो जाए, क्या होने लग जाए, सिंपली डिस्ट्रक्शन होने लगे। दो चीजें, या तो माइलोइड सेल का हाइपोप्रोलिफरेशन होने लग जाए है ना, लेस प्रोलिफाइड माइलोइड सेल, या माइलोइड सेल का सिंपली डिस्ट्रक्शन हो जाए, कहां पे, बोन मैरो में। जब माइलोइड सेल का हाइपोप्रोलिफरेशन होता है या माइलोइड सेल का सिंपली डिस्ट्रक्शन होता है तो वहां पे क्या देखने को मिलता है, माइलोइड सप्रेशन होता है, बोन मैरो सप्रेस हो जाता है। और इसके होने का कारण जो है वो तो जेनेटिक भी होता है, मतलब कंजेनाइटल भी होता है और लेटर ऑन लाइफ में भी होता है। अब अगर ये एप्लास्टिक एनीमिया, ये बोन मैरो का सप्रेशन एप्लास्टिक एक प्लास्टिक एनीमिया में होता है, और इस एप्लास्टिक एनीमिया के कारण हमने पूछे तो पहला कारण जो होता है वो होता है जेनेटिक, और जो जेनेटिक कारण होता है वो बनावट वाला कारण होता है, इसको कॉन्स्टिट्यूशनल कारण कहते हैं। कौन सा कारण कहते हैं इसको? कॉन्स्टिट्यूशन। जेनेटिक या बनावट वाला जो कारण है, पहला कारण है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कारण है, कंजेनाइटल कारण है। और ये फानकोनी सिंड्रोम इसमें देखने को मिलता है, फानकोनी सिंड्रोम में ये देखने को मिलता है। ये ये आरबीसी का टूटना, जिसको हम हीमोलाइसिस कहते हैं, तो ये हीमोलाइटिक नहीं है, फानकोनी में हीमोलाइसिस नहीं होता है, फानकोनी में एनीमिया आयरन डेफिशिएंसी नहीं होता है, और फानकोनी कोई ऑटो इम्यून एनीमिया नहीं है, ऑटो इम्यून बीमारी पैदा होने के बाद में होती है। फानकोनी सिंड्रोम जन्मजात होगा, बाय बर्थ होगा, और यहाँ पे बच्चे की हाइट छोटी रहती है फानकोनी सिंड्रोम में, बच्चे के बॉडी के ऑर्गन के फॉर्मेशन के साथ में डिफेक्ट होता है, आंख में प्रॉब्लम होती है, हड्डी का प्रॉब्लम होता है, लेकिन मेन प्रॉब्लम है बोन मैरो का सप्रेशन एनीमिया के हिसाब से। और इस एनीमिया को मैंने नाम दिया है aplastic anaemia bone marrow suppression वाले, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल एनीमिया होता है और नाम इसको ए प्लास्टिक एनीमिया कहते हैं। ए करेक्ट आंसर है। समझ में आया लालो? इसको ऑटो इम्यून नहीं कहते, ऑटो इम्यून बिल्कुल डिफरेंट कंसेप्ट है। ऑटो इम्यून तो यह है कि कोई भी वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ बॉडी को, मेरी बॉडी ने एंटीबॉडी बनाई, एंटीबॉडी ने उस एंटीजन को खत्म किया, फिर उस एंटीजन को लेके मेरी पूरी बॉडी में घूमे और फिर बॉडी में प्रॉब्लम करे, उसको ऑटो इम्यून कहते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल तासीर होती है, बनावट होती है, जेनेटिक होती है, हेरिडिटरी होती है। पेरेंट्स से हम जब बनने लगे तब प्रॉब्लम हुई। इस बात का आपको ध्यान रखना है, याद रहे। अगले क्वेश्चन के साथ में आंसर माय क्वेश्चन सर. हाँ, you can also answer my question, I will answer your question. कुछ स्कूल एक क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, आंसर पूछेंगे। अब क्वेश्चन तो पूछ लो भाई, तब आंसर देंगे ना। हैं, सभी को जवाब लिखना है अपना अपना, और सेशन आग की तरफ फैल जाना चाहिए भाई, आंकड़ा बिल्कुल नया होना चाहिए, आपका आंकड़ा ही हमारी एनर्जी है, हम फिर बता रहे हैं। और सवाल बिल्कुल अलग होंगे, और सवाल sno एग्जाम और यूपीयूएमएस एग्जाम स्पेसिफिक होंगे। आप फील करोगे कि आप एग्जाम देने गए तो कुछ आया वहां पे।
Congenital long QT syndrome is associated with neonatal. अगर एक नियोनेट के अंदर जन्म से लॉन्ग क्यूटी सिंड्रोम है, <laughs> यहाँ पे भी गड़बड़ करोगे भाई। एक कॉमन सेंस बताओ, क्यूटी किसको कहते हैं? जैसे पी वेव है, ये क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है और ये टी वेव है। सुनिएगा, क्यूटी कहाँ से कहाँ तक होती है? ये जो पी वेव है ना, पी वेव ये हो गई। अब इसको हम बोलते हैं क्यू आर और एस कॉम्प्लेक्स और टी वेव है। तो क्यूटी होता है ये क्यू वेव का जो शुरुआत होता है ना, शुरुआत ऑफ क्यू वेव, ये क्यू वेव का स्टार्टिंग पॉइंट, यहां से लेके टी वेव का जहां पे खात्मा होता है यहां तक के इसको हम बोलते हैं क्यूटी इंटरवल। क्या बोलते हैं? QT interval. और याद रखना क्यूटी इंटरवल को ये क्या किया जा रहा है? प्रोलॉन्ग किया जा रहा है, कंजेनाइटली लॉन्ग किया जा रहा है क्यूटी सिंड्रोम। तो ये जो क्यूटी इंटरवल है इसको आपने क्या है, फैला के लंबा कर दिया। तो अभी तो पहले ऐसे था, अभी आपने इसको थोड़ा फैला दिया। चलो मैं इसको फैलाता हूँ और मैं इस क्यूटी इंटरवल को फैलाता हूँ और मैंने क्या किया, तो जो क्यूटी इंटरवल यहाँ खत्म हो जाना चाहिए था वो क्यूटी इंटरवल यहाँ खत्म हो रहा है। अब जब क्यूटी इंटरवल इतना फैल गया तो क्या आपको लगता है कि ये टेकीकार्डिया होगा? टेकीकार्डिया तब होता है जब कोई रेट बहुत फास्ट फास्ट हो जाती है, है ना, ऐसे होता टेकी होता है। ये तीनों ही टेकी वाले हैं, यहाँ पर टेकी का संभावना ही नहीं है क्योंकि हार्ट की रेट स्टार्ट हुई, पी वेव बनी, क्यू टी, पी वेव बनी, क्यू टी। अगर इतना लंबा क्यू टी पाई बन जाएगा, इसको बोल देंगे क्यू टी पाई, और ये कंडीशन हो जाएगी ब्रेडिकार्डिया। तो ये साइनस ब्रेडिकार्डिया में होगा ना भाई। एक सिंपल सा दिमाग लगाओ, अगर किसी में क्यूटी इंटरवल लंबा हो जाए, इनके बीच में गैप बढ़ जाए, तो मरीज में क्या हो जाएगा? Bradycardia, and this is known as sinus bradycardia. मतलब एक कॉमन सेंस के क्वेश्चन है, इसमें कोई सर ये ईसीजी तो हमें आती नहीं, तो तुम्हें ईसीजी रटने का कौन कह रहा है भाई? आपको एग्जाम में सवाल आएगा, आपको एक कॉमन तरीके से इसका जवाब देना, आपको कोई ईसीजी नहीं रटना है, आपको कोई ईसीजी रटना नहीं है, आपको एक कॉमन तरीके से सवाल का जवाब देना है, थोड़ा दिमाग लगा के। अगला क्वेश्चन, इस सवाल ने क्या बोला है, ये जो फोटो आप देख पा रहे हो इस पिक्चर में, इसको आइडेंटिफाई करो और कौन सी बीमारी है इस न्यूबॉर्न को जिससे ये सफर कर रहा है। ये फोटो के आधार पे बताओ इसको कौन सी बीमारी हुई है। पहला लिखा है rickets, Down syndrome, osteogenesis imperfecta, achondroplasia. बताओ, ये फोटो है और ये आप इस बच्चे का कॉन्स्टिट्यूशन ग्रोथ देख सकते हो। इस पिक्चर को मैं जूम करूं आपको अच्छे से पता चलेगा। इसको फोटो को देखे और फिर बताए कि बच्चा कौन सी बीमारी से सफर कर रहा है।
किससे सफर कर रहा है ये? आइडेंटिफाई करो इस न्यूबॉर्न को, किससे सफर कर रहा है? पहला है रिकेट्स, दूसरा लिखा हुआ है डाउन सिंड्रोम, तीसरा ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा और चौथा है एकोंड्रोप्लेजिया। याद रखो ये जो कंडीशन है ये वारफरिन का टेराटोजेनिक इफेक्ट है, ये हमने एक और आपको हिंट दे दिया। और वारफरिन का जब टेराटोजेनिक इफेक्ट होता है तो याद रखना उस केस में मरीज को होता है एकोंड्रोप्लेजिया, तो ये एकोंड्रोप्लेजिया कहलाता है। ये जो ये जो बच्चे का लुकआउट है ये एकोंड्रोप्लेजिया में देख, जिसमें हड्डी का फॉर्मेशन प्रॉपर नहीं है, तो बच्चे का पॉस्चर में आप देख रहे हो, एक्सट्रीमिटीज देख रहे हो, लिम्ब देख रहे हो, ये प्रॉपर तरीके से फॉर्म नहीं होते हैं। इस कंडीशन को हम नाम देते हैं एकोंड्रोप्लेजिया, जो कि एक टेराटोजेनिक इफेक्ट है। और वारफरिन एक एंटीकोएगुलेंट है, उसका टेराटोजेनिक इफेक्ट है। तो अगर कोई लेडी प्रेगनेंसी में गलती से वारफरिन खा लेती है तो उसके बच्चे के अंदर इस तरीके का डिफेक्ट और प्रॉब्लम डेवलप होता है। Which of the following is a minor criteria for diagnosis of rheumatic fever according to modified Jones criteria? Rheumatic fever में चलता है जॉन्स क्राइटेरिया, और जॉन्स क्राइटेरिया में मेजर और माइनर दो तरह के क्राइटेरिया होते हैं। अरे सर तो कभी के बोल ही रहे हैं भाई, जब से क्लास स्टार्ट हुई है ना तब से बोल ही रहे हैं। आप अपनी समस्या बोलो तो हम उसका जवाब दे देंगे, है कि नहीं है? बाकी हम तो जब से क्लास शुरू हुई है आप तो देख ही नहीं पाओगे कि हम चुप भी बैठे हैं, है कि नहीं? तो यहाँ पे रूमेटिक फीवर का पूछा है minor criteria, ASO titre, past history of rheumatic fever, fever, subcutaneous nodule. Jones criteria, rheumatic fever, pharyngitis, sore throat, दो से चार सप्ताह पहले की हिस्ट्री, और उस बच्चे में अचानक से, याद रखना अचानक से उस बच्चे में, हाँ रायपुर एम्स के लिए, जोधपुर एम्स के लिए, यूपी सभी तरह की एम्स के लिए, sno के लिए ये क्लास चल रही है। तो क्लास को पढ़ोगे तब समझोगे, पूछने से तो कुछ भी नहीं होगा लाले। आप सवाल पे फोकस करो कि आपको जवाब आ रहा है और नहीं आ रहा तो जवाब देने की कोशिश करो, फिर भी नहीं आ रहा तो सुनो, और फिर भी कुछ नहीं हो रहा तो अगरबत्ती लगाओ। अगरबत्ती का मतलब वो नहीं है, अगरबत्ती का मतलब यहाँ पे लाइक बटन प्रेस करना होता है, उसके बिना पता नहीं चलता है, है कि नहीं है? तो यहाँ पे बोला है माइनर क्राइटेरिया। तो मैं जब जॉन्स क्राइटेरिया की बात करूँ, रूमेटिक फीवर की बात करूँ, तो दो तरह के क्राइटेरिया होते हैं, एक मेजर और एक माइनर। जॉन्स क्राइटेरिया में एक तो होता है मेजर, एक होता है माइनर। ऐसे दो क्राइटेरिया होते हैं जॉन्स के, एक मेजर है और एक माइनर है। जब मैं मेजर क्राइटेरिया की बात करूं तो वहां पे पांच सिम्टम होते हैं। कितने होते हैं? पांच सिम्टम। पहला सिम्टम, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। पांच सिम्टम है। जो पहला सिम्टम होता है वो कौन सा होता है? वो होता है आपका आर्थराइटिस।
दूसरा कौन सा होता है? कार्डाइटिस, तीसरा अरे कोरिया, चौथा सबक्यूटेनियस नोड्यूल और पांचवा एरिथमा मार्जिनेटम, एरिथमा मार्जिनेटम। ये पांच तो होते हैं मेजर क्राइटेरिया। जब मैं माइनर में जाता हूं तो माइनर में आता है फीवर, माइनर में आता है आर्थ्रेल्जिया। माइनर क्राइटेरिया की हम बात करें तो इसमें आएगा फीवर, इसमें आएगा आर्थ्रेल्जिया। माइनर क्राइटेरिया में आता है आ, आपका elevated ESR, positive C reactive protein और prolong PR interval, prolong PR interval, ये सभी माइनर क्राइटेरिया है। तो मेजर क्राइटेरिया है arthritis, carditis, chorea, subcutaneous nodule, erythema marginatum. Minor criteria में आ रहा है fever, arthralgia, elevated ESR, positive C reactive protein और प्रोलॉन्ग पीआर इंटरवल, ये माइनर क्राइटेरिया है। तो जोन्स के एक होता है मेजर क्राइटेरिया, जोन्स का एक होता है माइनर क्राइटेरिया, इनको जोन्स क्राइटेरिया कहते हैं। जोन्स क्राइटेरिया रूमेटिक फीवर में चलते हैं। रूमेटिक फीवर जो है वो एक इंपॉर्टेंट डिजीज है जो एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होती है। मुझे इस सवाल ने पूछा कि अगर आप रूमेटिक फीवर के क्राइटेरिया की बात करो और ये नीचे दिए हुए जो ऑप्शन है इसमें आपको ये बताना है कि कौन सा माइनर क्राइटेरिया का पार्ट है। जब हम रूमेटिक फीवर का डायग्नोसिस बनाते हैं तो माइनर क्राइटेरिया कौन सा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एएसओ टाइटर तो रूमेटिक फीवर के क्राइटेरिया में आता ही नहीं है, ये डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया का पार्ट है, मेजर और माइनर क्राइटेरिया का पार्ट नहीं है। जब मैं रूमेटिक फीवर का डायग्नोसिस बनाता हूँ तो कोई भी दो मेजर, एक या दो मेजर और दो माइनर, और इसके अलावा वहाँ पे थ्रोट स्वैब का कल्चर पॉजिटिव और एएसएलओ टाइटर का बढ़ा हुआ होना, ये क्राइटेरिया का पार्ट है। तो ये तो डायग्नोस्टिक का पार्ट है। पास्ट हिस्ट्री रूमेटिक फीवर की ये डायग्नोस्टिक का पार्ट है, ये मेजर या माइनर क्राइटेरिया में नहीं आता है। और ये जो आपका फीवर है ये माइनर क्राइटेरिया का पार्ट है, और सबक्यूटेनियस नोड्यूल जो है ये मेजर क्राइटेरिया के अंदर आता है। तो मेजर और माइनर में एक मेजर है एक माइनर है, और ये दोनों डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया है कि पहले रूमेटिक फीवर की हिस्ट्री रही है। कई मरीज होते हैं जिनको पहले रहा है उनके रिलैप्स होता है वापस, है ना, कोई भी सिम्टम जब रीअकरेंस होता है रिलैप्स उसको कहते हैं, वो भी होने की यहाँ पे रिस्क रहती है। तो ये संभावना इस तरह की रहती है। अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पे फीवर एक माइनर क्राइटेरिया का पार्ट है, rest all are related to the major criteria. Ductus arteriosus के बारे में सही स्टेटमेंट कौन सा है? It undergoes anatomical closure within 24 hours of birth, form the ligament venosum in later life. It is induced to close the high level of prostaglandin and may cause a machinery murmur by its patency.
सी आंसर लिखा है मैक्सिमम रसगुल्लों ने कि it is induced to close by high level of prostaglandin. मेरे लालो सुनो, ये जो सवाल है ना बड़ा इंटरेस्टिंग है। डक्टस आर्टेरियोसस के बारे में सही स्टेटमेंट क्या है? तो एक बहुत बेसिक कंसेप्ट समझो कि मान लो ये आपका चार चैम्बर का हार्ट है और इस हार्ट से यहां से निकलता है पल्मोनरी आर्टरी और यहां से निकलता है एओर्टा, जो आर्च ऑफ एओर्टा बना के डिसेंडिंग एओर्टा बनता है। एक्चुअली में डक्टस आर्टेरियोसस से एक कनेक्शन है जो एओर्टा और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में होता है, ऐसा हमने पढ़ा। ये जो आपकी पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा है इसके बीच का जो कनेक्शन है इसको मैं नाम देता हूँ डक्टस आर्टेरियोसस। डक्टस आर्टेरियोसस से कनेक्शन है जो किस किस के बीच में होता है, एओर्टा और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में होता है। ये इनके बीच में होता है ये कनेक्शन। ये खुला रहता है जब ब्लड इम्प्योर ब्लड यहां से चलता है। इसके खुला रखने में रोल होता है प्रोस्टाग्लैंडिन का। लेवल जब ज्यादा होता है तो ये खुला रहता है। अब होता है क्या है कि जब बच्चा बर्थ हो जाता है तो उसके बाद में उसके लेफ्ट हार्ट में ऑक्सीजन का सेचुरेशन हंड्रेड परसेंट हो जाता है ऑक्सीजन, जिसकी वजह से प्रोस्टाग्लैंडिन का सिक्रेशन कम हो जाएगा और फंक्शनिंग लंग्स एक हार्मोन सिक्रेट करता है ब्रेडिकाइनिन, काइनिन, ब्रेडिकाइनिन। और इन तीन कारणों की वजह से हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन, डिक्रीज प्रोस्टाग्लैंडिन और इंक्रीज ब्रेडिकाइनिन, इनकी वजह से क्लोजिंग हो जाती है। किसकी क्लोजिंग हो जाती है? डक्टस आर्टेरियोसस की। ये क्लोजिंग का कारण होता है। और अगर ऐसा ना हो, जैसे एक बच्चा प्रीटर्म या प्रीमेच्योर पैदा हो गया और उसमें हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन नहीं हुई तो उसका प्रोस्टाग्लैंडिन कम हुआ ही नहीं, और जब प्रोस्टाग्लैंडिन कम नहीं होगा तो ये खुला रह जाएगा, प्रोस्टाग्लैंडिन का लेवल ज्यादा रहेगा तो ये खुला रह जाएगा। तो इस सवाल ने आपसे क्या पूछा कि डक्टस आर्टेरियोसस के बारे में सही बात क्या है? तो कुछ रसगुल्ले ने लिखा है कि इट इंड्यूस टू क्लोज, ये बंद हो जाएगा तब जब हाई लेवल होगा प्रोस्टाग्लैंडिन का। कितनी गलत बात बताई आपने। ये बंद तब होता है जब प्रोस्टाग्लैंडिन कम हो जाता है। प्रोस्टाग्लैंडिन अगर हाई रहेगा तो ये तो खुला ही रह जाएगा, समझ रहे हो बात को? तो प्रोस्टाग्लैंडिन के हाई लेवल रहने से ये खुला नहीं रहता, ये बंद हो जाता है लालो। इसलिए जितने भी लोगों ने सी आंसर लिखा वो सबसे खोटा जवाब है। और पूजा धन धाकर ने लिखा है ए, ए में लिखा है लाले की undergoes anatomical close within twenty four hours of birth. Ductus arteriosus का एनाटॉमिकल क्लोजिंग होता है दस से लेके इक्कीस दिन पे।
कब होता है? 10 टू 21 डेज, 10 से 21 दिन। और आप 24 घंटे के अंदर अंदर इसको बंद करा रहे हो, कितना गलत बात है। क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं। तो ये भी हो गया गलत। ऑप्शन ए भी एब्सोल्युटली रॉन्ग है। और ये लिगामेंटम विनोजम बनाता है, नहीं, डक्टस विनोसस बनाता है लिगामेंटम विनोजम। ये बनाएगा लिगामेंटम आर्टीरियोजम। क्या बनाएगा? लिगामेंटम आर्टीरियोजम। लिगामेंटम आर्टीरियोजम बनेगा इसमें, आर्टीरियोजम। कोई डाउट है तीनों में? नहीं। तो क्या बचा पीछे? चौथा, मे कोज ये machinery like murmur sound, patency का जो है may cause a machinery murmur by its patency. जब ये खुला रह जाता है, पेटेंट रह जाता है, तो एक मशीनरी लाइक मर्मर साउंड वहां पे प्रोड्यूस करता है। Machinery like murmur sound blood की स्विशिंग साउंड है। जब धीरे एम्प्टी होते हैं ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में, वहां पे भरा रहता है तो एक साउंड प्रोड्यूस करता है, और उस साउंड को हम नाम देते हैं मशीनरी लाइक मर्मर साउंड। तो it can produce by this, but all three are wrong statement. आपको पूछा है ट्रू स्टेटमेंट कौन सा है, सही बात क्या है? तो ऑप्शन डी वाली बात सही है, ऊपर वाली तीनों बातें जो है गलत स्टेटमेंट है, यानी कि रॉन्ग स्टेटमेंट है इस बीमारी को लेके। अगला question, which of the following is the most likely inheritance pattern in the pedigree given below. ये जो पेडिग्री दी हुई है ये कौन सा इनहेरिटेंस डिसऑर्डर है? मैं इस पेडिग्री को बड़ा कर देता हूं। ऑप्शन है autosomal dominant, mitochondrial, autosomal recessive या एक्स लिंक डोमिनेंट। ये पेडिग्री देख लो आप, ये पेडिग्री चार्ट देख लो और फिर बता दो कौन सी है।
हाँ तो प्यारे दोस्तों क्या समझे फिर, ये कौन सा आ, जो है कौन सा प्रॉब्लम है बताओ? Any doubt to this pedigree chart? बहुत इंटरेस्टिंग है। हम ऑप्शन की तरफ लौटते हैं। अब देखो बहुत सिंपल है, यहां पे आप देखोगे ये जो बॉक्स है इसके अंदर ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है, पांचवा ये है, ऐसे चार यहाँ पे चीजें दी हुई है। ये जो है ये ये मेल है और ये फीमेल है, ध्यान रखिए इस बात को। एक जो ये पॉइंट है ये तो है मेल, दूसरा ये है फीमेल, ठीक है। अब इसमें आप देखोगे ये फीमेल है, ये मेल है, ये फीमेल है, ये फीमेल है, ये मेल है। और आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि जब हम इस डिसऑर्डर में बात करें तो जितने भी मेल है जितने भी मेल है, देखो ये मेल है, ये मेल है, ये नॉर्मल है। यहाँ पे जो मेल है वो डिजीज है, मतलब आप देखो कि ये एक्स और वाई है और ये एक्स और एक्स फीमेल होती है, और मेल वहां पे बीमार वाला है और फीमेल नॉर्मल है। और इसके बाद में इनके जितने भी बच्चे हो रहे हैं उसमें जितनी भी फीमेल हो रही है, इसमें जितनी भी फीमेल बन रही है, ये फीमेल बन रही है, देखो ये एक्स और एक्स ये फीमेल बन रही है, ये फीमेल, ये एक्स और एक्स ये फीमेल बन रही है, ये फीमेल, ये फीमेल बन रही है, और ये एक्स और वाई, और ये जो बन रहा है ये एक्स और वाई। तो जितने भी फीमेल बन रहे हैं, मैं फिर बता रहा हूं सुनिएगा, जितने भी फीमेल बन रहे हैं ये फीमेल, और जितने भी मेल बन रहे हैं ये मेल। तो मेल जो बन रहे हैं ये मेल, ये मेल तो बन रहे हैं सारे नॉर्मल, और जितनी भी फीमेल बन रही है ये फीमेल बन रही है बीमारी वाली, ये फीमेल को डिजीज है, याद रखना, बड़ा मजेदार है। आप देखो यहाँ पे फीमेल बीमार है, फीमेल बीमार, फीमेल, मेल नॉर्मल है, जबकि मेल बीमार था और फीमेल नॉर्मल थी। तो पेरेंटल साइड में मेल बीमार है, डिजीज है, फीमेल नॉर्मल है, और फिर उनकी जो संतति बन रही है उसमें फीमेल जो है वो डिजीज हो रही है और मेल नॉर्मल हो रहे हैं। तो ये पेडिग्री चार्ट जो है ऑटोसोमल डोमिनेंट का नहीं है, माइटोकॉन्ड्रियल नहीं है, ऑटोसोमल रिसेसिव नहीं है, ये एक्स लिंक डोमिनेंट है। आप यहाँ पे इसमें देखो, ये जो एक्स लिंक है ये अभी डोमिनेंट बन रहा है, और डोमिनेंट बनने की वजह से फीमेल को डिजीज कर रहा है, और यहाँ पे मेल में ये जा ही नहीं रहा है क्योंकि मेल में वाई आ रहा है उधर से और फीमेल अफेक्टेड है नहीं, तो इसको हम बोलते हैं एक्स लिंक डोमिनेंट। इसमें जो ये एक्स क्रोमोसोम है मेल वाला, ये बन चुका है डोमिनेंट, और जब एक्स क्रोमोसोम डोमिनेंट बनता है तो जितनी भी फीमेल होती है वो डिजीज होती है। आपको एग्जाम में सवाल दिया जाएगा, ये बहुत फेमस है कि पेडिग्री चार्ट के अंदर मेल जो होते हैं वो तो होता है नॉर्मल, फीमेल जो होता है उनको होती है डिजीज, और इनसे बनने वाले जो बच्चे होते हैं उसमें फीमेल डिजीज होती है और मेल नॉर्मल हो जाए, उसको हम क्या बोलते हैं, इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, एक्स लिंक डोमिनेंट के नाम से जानते हैं। डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ए बी और सी तीनों ही गलत स्टेटमेंट है। समझ में आई लालो? और कहानी समझ में आई कि मेल और फीमेल में क्या अंतर है, कैसे हम इसको डिसाइड करते हैं, समझ लो बात को। तो ये जो कंडीशन है इसको बोलते हैं एक्स लिंक डोमिनेंट। डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ए बी और सी तीनों ही गलत स्टेटमेंट है, ए बी और सी तीनों ही गलत स्टेटमेंट है। डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। मेल को डिजीज है और फीमेल यहाँ पे क्या है, फीमेल यहाँ पे क्या है, मेल को डिजीज, मेल पेरेंट्स में बीमारी थी, फीमेल को बीमारी प्रोसीड हुई, और जितने भी मेल चाइल्ड पैदा हुए वो क्या पैदा हुए, नॉर्मल। अगला question, most sensitive indicator of intravascular volume depletion. Infant के अंदर वेसल्स में वॉल्यूम का डिप्लेशन होने का मोस्ट सेंसिटिव इंडिकेटर क्या है? पहला है stroke volume, heart rate, cardiac output और blood pressure. Stroke volume, heart rate, cardiac output और blood pressure. What is the correct answer? सवाल को अच्छे से पढ़ना, ऑप्शन को अच्छे से पढ़ना और अपने चारों ऑप्शन को अच्छे से पढ़ते हुए सवाल का जवाब वीडियो के अंत में कमेंट बॉक्स में लिखना। आज का मजेदार सेशन इसको यहीं पे विराम देते हैं। अभी ठीक साढ़े पांच बजे यूपी यूएमएस स्पेशल सेशन में फिर से मिलेंगे कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ में। इस सवाल का जवाब प्यारे दोस्तों वीडियो के अंत में कमेंट बॉक्स में आपको यहाँ पे मेंशन करना है। और जितने भी रसगुल्ले एग्जाम दे रहे हैं जोधपुर एम्स का, तो उसके पांच मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज आज स्टार्ट हो चुकी है। आज ही अपने आप को कॉन्फिडेंट करें टेस्ट सीरीज के साथ में, अच्छे टेस्ट वहाँ पे आप देवें, अच्छे क्वेश्चंस वहाँ पे आप तैयार करें और उस मॉडल पेपर के थ्रू अपने आप को कॉन्फिडेंट करें ताकि आने वाले एग्जाम में एक बेहतरीन स्टडी आप कर पाएँ, एक अच्छी तैयारी कर पाएँ और डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस के थ्रू अपने आप को कॉन्फिडेंट कर पाएँ। हमेशा याद रखें जिंदगी में एक बात कि ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से दूरी रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता। और सौगंध महादेव की, हम पैदा हुए जीतने के लिए। संकल्प सिर्फ एक है, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो मिलता है दोबारा एक नए सेशन में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।